पढ़ाया है वही आया एग्जाम में। जो मैं हमेशा बोलता हूँ, जो पढ़ाया है वही आया। साल की मेहनत है। और ये सत्रह स्वागत है अपने आकाश भैया, पोल वाले आकाश भैया, STUDY FOR ARTS पर। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ CLASS 12th की चैप्टर है, तो बने रहे, स्टार्ट करते हैं। इसके अंदर समझते हैं इस टॉपिक के अंदर है क्या क्या आपके लिए। और मैं आपको पहले ही बता दूं कि आपके एग्जाम बहुत ज्यादा करीब आ रहे हैं, तो स्टे फोकस रहे, अपनी पढ़ाई पर फोकस रखें, अपने अन्य जो समय है, जो आप अन्य कामों पर समय बर्बाद करते हो उसको थोड़ा कटौती करें, जैसे कि सोशल मीडिया वगैरह चलाना। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि आप बारहवीं में हो और आपकी सत्रह साल की मेहनत है, और ये सत्रह साल का जो निचोड़ है वो आपको इनमें निकालना है। इस बार फोड़ना है, इस बार पेपर फोड़ने हैं। चलिए इस बार चैप्टर पे देखते हैं कि है क्या। इस चैप्टर में सबसे पहले टॉपिक मैं बता देता हूं आपको, जयप्रकाश नारायण। इस चैप्टर के अंदर समग्र क्रांति। उसके बाद इस चैप्टर में जो है वो है राम मनोहर लोहिया, लोकतांत्रिक समाजवाद। तीसरा जो है वो है दीनदयाल उपाध्याय, एकात्म मानववाद। एंड then आपातकाल, आपातकाल के बाद लोकतांत्रिक अभ्युत्थान। आप लोग वीडियो के एंड तक जरूर बने रहे, बड़ा मजे आने वाला है। और इसमें बीच में मैं वो क्वेश्चन दूंगा जो आपके पेपर में आएंगे ही आएंगे। लगभग 99.99% तय है कि वो क्वेश्चन आपके पेपर में छपे हुए हैं। इस चीज को लेकर बने रहिए एंड तक। ये आपके इस चैप्टर के अंदर पढ़ने हैं, आप एंड तक जरूर बने रहिएगा। अगर आपने अभी तक वीडियो सब्सक्राइब शेयर नहीं करा तो जल्दी जल्दी वीडियो लाइक कर दो, सब्सक्राइब ठोक दो और आगे बढ़ा दो, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं टॉपिक की। जयप्रकाश नारायण। जयप्रकाश नारायण का जन्म 1902 बिहार में होता है। 1902 बिहार में होता है। अब होता क्या है कि देखो ये थे कौन, एक यानी कि समाज सेवक थे, समा-, अपने आप को समाज सेवक बोलते थे, ठीक है। काफी ज्यादा पढ़े लिखे व्यक्ति थे, अमेरिका से पढ़ाई लिखाई करी थी, वहां गए, ठीक है। उसके बाद पढ़े लिखे व्यक्ति होने के बाद बाद इनके ऊपर जो प्रभाव पड़ा वो पड़ा मार्क्सवाद का प्रभाव पड़ा।
अमेरिका गए, वहां इन्होंने स्टडी करी अपनी, और इस स्टडी के दौरान इन पर जेपी जेपी बाबू को जेपी बाबू के ऊपर मार्क्सवाद का प्रभाव पड़ा। तो ये मार्क्सवाद से प्रभावित हुए और उन्होंने भारत के अंदर मार्क्सवाद की विचारधारा को कहीं ना कहीं अडॉप्ट करना पड़ा। लेकिन ज्यादा दिनों तक ये मार्क्सवादी से प्रभावित नहीं रहते, फिर वापस आते हैं और यहाँ गांधी जी से मिल जाते हैं। और गांधी जी से मिलते हैं, गांधी गांधीवादी परिवर्तन हो जाता है। और जब इनको गांधीवादी गांधी विचारधारा से परिवर्तित होते हैं तो इस गांधी विचारधारा से प्रभावित होकर गांधी जी का साथ देते हैं और ये मान लेते हैं कि जो भी सफलता है वो अहिंसात्मक तरीके से मिलनी चाहिए। कौन सी? अहिंसा तरीके से मिलनी चाहिए। ठीक है, इतना हो गया। लेकिन जब अहिंसा तरीके से इन्होंने गांधी जी के आंदोलनों में सहयोग करा, ठीक है, गांधी जी के साथ रहे, भारत को आजादी दिलाने में बहुत ज्यादा इनका योगदान रहा। ठीक, 1942 का जो गांधी जी का आंदोलन था, भारत छोड़ो आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन तक एक राजनीति, सक्रिय राजनीति में इन्होंने भाग ले रखा था, पार्ट ले रखे थे। और यहाँ से ये जो जेपी बाबू थे, जयप्रकाश नारायण जो थे, वो इस भारत छोड़ो आंदोलन के नायक निकले, यानी कि हीरो बनकर उभरे। इससे, इस आंदोलन से हीरो बनकर निकले। और जब ये हीरो बनकर निकले तो इन्होंने आगे की रणनीति बनाई। और ये उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में, नाइनटीन नाइनटी नाइनटीन फिफ्टी वन के आसपास ये हुए विनोबा भावे से, और विनोबा भावे से प्रभावित हुए और इन्होंने योगदान दिया किस चीज में? भूदान आंदोलन में भी भाग लिया। विनोबा भावे के भूदान आंदोलन में भाग लिया और इन्होंने भूदान, अपनी भूमियों को, गरीब किसानों को छठवां हिस्सा दान देने के लिए वकालत करनी स्टार्ट करी और उनको स्टार्ट कर दिया। लेकिन इतना नहीं रहे और 1950 में ही के ही दशक में, 1950 के दशक में ही, 1950 के दशक में ही जेपी बाबू ने, किसने? जेपी बाबू ने राजनीतिक, सक्रिय राजनीति छोड़ दी और राजनीति से संन्यास ले लिया। क्या ले लिया? सक्रिय राजनीति से संन्यास ले लिया मेरे प्यारे बच्चों। और संन्यास लेने के बाद इन्होंने शांति से आराम से करे। और जब इन्होंने एक नई चीज लेके आए, इतनी चीजें से प्रभावित होकर, और फिर लेके आए थे समग्र क्रांति, टोटल रेवोल्यूशन। क्या लेके आए थे? समग्र क्रांति लेके आए थे। अब ये समग्र क्रांति थी क्या? 1965, 1971 यहाँ पाकिस्तान के साथ युद्ध हो गए। ये दोनों जो युद्ध थे पाक के साथ युद्ध थे। और 71 में हुआ क्या था? शरणार्थी बाहर आ गए, आ गए थे। बांग्लादेशी जो शरणार्थी थे वो भारत के अंदर आ गए थे, भारत की शरण ले रहे थे, जिसकी वजह से महंगाई दर, इन युद्धों की वजह से महंगाई दर बढ़ रही थी। और जब ये महंगाई दर बढ़ गई, भ्रष्टाचार बढ़ गया था भारत के अंदर, तो हुआ क्या कि नाइनटीन सेवेंटीज के डिकेड में, 1970 के दशक में, नाइनटीन उन्नीस सौ चौहत्तर के आसपास हुआ क्या कि आंदोलन चलने स्टार्ट हो चुके थे। आंदोलन कौन से? बिहार और गुजरात वाले, आपको याद हो, बिहार और गुजरात वाले। तो ये जब बिहार और गुजरात के छात्र आंदोलन स्टार्ट हुए तो छात्र आंदोलन की भी बड़ी एक फेमस कहानी है। हुआ क्या था कि केंद्र सरकार ने राज्य सरकारों को या फिर सरकारों ने क्या करा था, सरकारों ने ना कॉलेज की फीस बढ़ानी स्टार्ट कर दी थी। और जब कॉलेज की फीस बढ़ानी स्टार्ट कर दी, एकदम से मान लो जिसके दो हजार रुपये एकदम से तुम आठ हजार कर दोगे, चार हजार कर दोगे, तो, तो भाई देखो कहीं भी हो जाएगा। तो जिसकी वजह से भ्रष्टाचार काफी ज्यादा होने लग गया था। और जब फीस बढ़ानी स्टार्ट हुई तो छात्र आंदोलन भड़क उठे। और जब छात्र आंदोलन भड़क गए तो इस छात्र आंदोलन बिहार के अंदर जेपी बाबू को नियंत्रण निमंत्रण दिया गया कि भैया आओ और इनको संभालो। जब छात्र आंदोलन हुए तो इस छात्र आंदोलन में जब जेपी को निमंत्रण दिया गया तो उन्होंने शर्त रखी। शर्त क्या रखी कि देखो आंदोलन में मैं हिस्सा तो रहूंगा, पहली चीज कि ये आंदोलन पूरा अहिंसा की तरीके से होना चाहिए। कैसा? अहिंसात्मक, हिंसा नहीं होनी चाहिए, कोई मार काट नहीं, कुछ नहीं, बल्कि क्या होना चाहिए यहाँ पे, यहाँ पे नॉन वायलेंस का सहायता लेनी चाहिए। क्या? नॉन वायलेंस। और जब नॉन वायलेंस की सहायता लेंगे, दूसरा ये लिमिट नहीं रहेगी इस आंदोलन की। लिमिट मतलब ये बिहार के अंदर ही सीमित नहीं रहेगा, इसकी पहुंच पूरे भारत और बिहार के भारत और तक होनी चाहिए, यानी कि दिल्ली तक। ये लोग दिल्ली आ चुके थे और दिल्ली हो गए। तो यहाँ पे क्या हुआ कि इन्होंने ये सारी चीज भ्रष्टाचार, गरीबी हटाओ जैसी बात आ जाती है, और जब ये चीज नहीं हुई तो यहाँ पे इन्होंने सरकार को घेरना स्टार्ट करा। और जब सरकार को घेरना स्टार्ट करा तो यहाँ पे इन्होंने बोला कि जो यहाँ पे है इन अभियानों में लोकपाल की क्या करी इन्होंने, समर्थन करा कि एक लोकपाल होना चाहिए। और इन्होंने कहा कि इस अभियानों में छात्रों की और युवाओं की सहभागिता ज्यादा बढ़ रही थी। किसकी? छात्रों की और युवाओं की सहभागिता जब ज्यादा बढ़ेगी तो होगा क्या, ये आंदोलन और ज्यादा फेमस होते चले जाएंगे और ज्यादा बढ़ते चले जाएंगे। और इन आंदोलन की खासियत, और यहाँ पे गांधी, यहाँ पे जयप्रकाश नारायण ने बोला समग्र क्रांति, टोटल रेवोल्यूशन। यहाँ पे इन्होंने सिद्धांत दिया समग्र क्रांति का, ये समग्र क्रांति का है, ठीक है। अब जयप्रकाश नारायण के साथ साथ आचार्य नरेंद्र देव, नरेंद्र देव ने एक पार्टी की स्थापना करी थी। वो आप उस पार्टी का नाम आप कमेंट में बताइए, आपके लिए क्वेश्चन है वो, ठीक है। यहाँ पे और, और जयप्रकाश नारायण ने इस जो समग्र क्रांति थी, ये टोटल रेवोल्यूशन था, इस टोटल रेवोल्यूशन में इन्होंने वकालत करी थी किस चीज की, मोहल्ला समिति तक की क्या होनी चाहिए, भागीदारी होनी चाहिए। सिर्फ जो यानी कि एक छोटे से छोटे स्तर पर राजनीतिक होनी चाहिए, राजनीति में सहभागिता होनी चाहिए हर एक लेवल पे, चाहे वो वार्ड हो, मोहल्ला हो। मोहल्ला यानी कि जो सबसे छोटी मोहल्ला की इकाई होती है समिति, वहां तक इसकी पहुंच होनी चाहिए। ये जयप्रकाश नारायण की समग्र क्रांति थी और इसमें उन्होंने सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक फॉर्म भी बोले थे। राम मनोहर का जन्म 1910 में होता है। एक ये लोकतांत्रिक समाजवाद के प्रचारक थे। उन्होंने लोकतांत्रिक समाजवाद का प्रभावित थे और इन्होंने लोकतांत्रिक समाजवाद की बात कही थी। अब आप कहोगे कि भैया ये तो पहले से था, नहीं, इन्होंने विरोध करा था किस चीज़ का, ये उस चीज़ के विरोधी थे, किस चीज़ के, पूंजीवादी के एवं साम्यवादी विचारधारा के पूंजीवाद विरोधी थे। अब आप कहोगे कि भैया इसमें और इसमें क्या फ़र्क है, बहुत फ़र्क है। डिटेल वीडियो चाहिए आप कमेंट कर देना, मैं आपको बना के बना दूंगा और शेयर कर दूंगा, ठीक है। ये भी इनके जो लोकतांत्रिक समाजवाद था वो भी इन्होंने कई हिस्सों में तरीके से बांट रखा था। लोकतांत्रिक समाजवाद इन्होंने दो तरीके बांट रखा था, एक आर्थिक उद्देश्य और एक गैर आर्थिक उद्देश्य। जो आर्थिक उद्देश्य में थे इन्होंने भोजन और शरण, यानी कि देखो किसी भी व्यक्ति को भोजन और शरण बहुत ज़्यादा जरूरी होता है, ठीक है। अब जब लोकतंत्र है, भोजन, शरण, खाना पीना, रहना जरूरी है। और गैर आर्थिक में स्वतंत्रता एवं लोकतंत्र, स्वतंत्रता एवं लोकतंत्र की बात करी थी इन्होंने कि भैया क्या इनके समाजवाद के उद्देश्य हैं, ठीक है, स्वतंत्रता एवं लोकतंत्र की बात कही थी इस तरीके से। और एक नारा है बहुत ज़्यादा फेमस, गैर कांग्रेसवाद। और गैर कांग्रेसवाद के भी प्रचारक माने जाते थे। इनको कहा जाता था कि ये कांग्रेस के, कांग्रेस के नेता तो थे ये लोग, इन्होंने भी गांधी जी के साथ भारत छोड़ो, गांधी जी के भारत छोड़ो आंदोलन में रहे। अरे भारत छोड़ो आंदोलन में भूमिगत तरीके से रहे, और जब भूमिगत तरीके से रहे तो इनकी भी पहचान बननी स्टार्ट हो गई। जिस तरीके से जयप्रकाश नारायण ओपनली आ चुके थे, ये वैसे नहीं है, ये पीछे रहे लेकिन एक नेता बन के उभरे वहां से, ठीक है। ये चीज यहाँ तक थी। अब इन्होंने लोकतांत्रिक समाजवाद की बात कही और इस इन्होंने लोकतांत्रिक समाजवाद के चार पिलर बताए। इन्होंने क्या बताए, चार पिलर। पहला इन्होंने कहा कि केंद्र, केंद्र से क्षेत्र, जिला और जिला से ग्राम। इन्होंने ये चार स्टेज बनाए कि central, region, district, village, CRDV, मैं इसको सीआरडीवी कहूँगा, ठीक है। इन्होंने कहा कि लोकतंत्र की सहभागिता सिर्फ, बल्कि इसमें सहभागिता भी बढ़नी चाहिए, किसकी, महिलाओं की। इन्होंने महिलाओं की सहभागिता पर भी ध्यान दिया और बोला कि भैया महिलाओं को भी इसमें बढ़ चढ़कर भाग लेना चाहिए लोकतांत्रिक समाजवाद में, तब एक तरीके से अच्छे से शासन सरकार का गठन होगा, ठीक है। क्लियर है यहाँ पे। और ये पार्टी ऑफ सोशलिज्म यानी साम्यवाद दलों के प्रचारक भी रहे हैं। की बात कहूँ तो राम मनोहर लोहिया जी ने तीन समाजवाद के तीन प्रतीक बताए हैं। पहला कुदाल, दूसरा मत, ठीक है, और तीसरी जो मैं बात करूं बंधन गृह। देखो कुदाल मतलब प्रयास, मत मतलब मताधिकार, और बंधन गृह का मतलब अगर मैं बात करूं तो एक तरीके से आपने देखा है कि जो फ्रांसीसी क्रांति आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ी थी उसके अंदर जो चेन दिखाई गई थी उनको टूटता हुआ दिखाया गया था, यानी कि मुक्त। लेकिन यहाँ पे बंधन गृह का बताया है कि समर्पण, समर्पण का प्रतीक है। किस चीज का? समर्पण का प्रतीक है। ये आपकी जो CBSE ने मटेरियल यूज करवा रखा है रेफरेंस की, उसके अकॉर्डिंग है। अगर मैं आपको पढ़ाना स्टार्ट करूँ ये तो काफ़ी ज़्यादा लेक्चर लंबा हो जाएगा, इसलिए जो रेफरेंस दिया गया मैं उसी को यूज़ कर रहा हूँ, उसी का रेफरेंस मैं आपको दे रहा हूँ, ठीक है। यहाँ तक बने रहिएगा आप वीडियो पे, आगे चलते हैं। पंडित दीनदयाल की बात करें हम, दीनदयाल उपाध्याय आपने नाम सुना होगा। अब आप बोलोगे हॉस्पिटल भी, हाँ बिल्कुल है, मैं मना नहीं कर रहा इस चीज़ के लिए है, लेकिन समझो ये कितने थे, ये दार्शनिक थे, ठीक है, आध्यात्मिक पर्सन थे, आध्यात्मिक व्यक्ति थे, अर्थशास्त्री थे, राजनीतिज्ञ थे, ये बहुगुण बहुचर्चित सर्वगुण संपन्न एक तरीके से मैं कहूँ वो व्यक्ति थे पंडित दीनदयाल उपाध्याय। कौन? वो व्यक्ति जिन्होंने एकात्म मानववाद, एकात्म मानववाद की प्रार्थना, एकात्म मानववाद का प्रचार प्रसार किया। और इन्होंने कहा कि क्या होता है एकात्म मानववाद, इन्होंने कहा कि देखो विकास तो होगा और विकास का केंद्र जो होता है वो मानव होता है। क्या होता है? मानव। ये तो सत्य बात है। विकास किसके लिए होगा? मानव के लिए। लेकिन मानव को विकास कैसे करना चाहिए? पर्यावरण को ध्यान में रख के। जब तक हम इन्वायरमेंट के साथ चलेंगे तो इन्वायरमेंट हमारे साथ चलेगा। अगर हमने इन्वायरमेंट को आज की तरीके से हमने इन्वायरमेंट खत्म करना स्टार्ट कर दिया तो हमें मास्क लगाना पड़ रहा है। अब आपका वो कोरोना नहीं, बेटा थोड़ा देर पहले याद करो कि जो हम मास्क लगाते थे, बेटा थोड़ा याद करो जो हम मास्क लगाते थे, पहली बार दिल्ली के अंदर मास्क लगाया था वो पॉल्यूशन की वजह से लगाया था। हाँ, पॉल्यूशन का मतलब क्या था? पर्यावरण को नुकसान। और जब पर्यावरण नुकसान हुआ तो हमारे यहाँ टेम्परेचर हाई, ये सारी चीजें इन्होंने बोली। और इन्होंने प्रचारित प्रवाहित किया कि इन्होंने कहा कि पर्यावरण को ऐसे इस्तेमाल करना चाहिए जिनका हम पुनः प्रयोग कर सके। एक तो इन्होंने ये उद्देश्य था। दूसरा इन्होंने कहा व्यक्ति एवं समाज के बीच समन्वय होना जरूरी है। जब तक समन्वय नहीं होगा तब तक आवश्यकताएं कंप्लीट नहीं होगी। इन्होंने ये कहा। अब आप कहोगे कि आप पढ़ा कर रहे हो, समन्वय मतलब कोऑर्डिनेशन, मानवता, एकतावाद। इन्होंने ये चीजें, इन्होंने यहाँ पे कहा कि देखो व्यक्ति है, चाहे कोई भी हो, प्रत्येक व्यक्ति, प्रत्येक व्यक्ति का जीवन गरिमामय होना चाहिए, डिग्निटी के साथ और फुल रिस्पेक्ट के साथ उसको इज्जत मिलनी चाहिए, जीना चाहिए उसका। हमारी तरह नहीं, हम दोस्तों के भी, दोस्तों की बात अलग है, समाज के अंदर इनका मानवतावाद के उद्देश्य थे, प्रमुख थे कि एक मानवतावाद, और इनके मानवतावाद के कुछ सिद्धांत है, जैसे कि समग्र की प्रधानता। क्या जो सिद्धांत है वो थी समग्रता की प्रधानता, ठीक है, समग्रता की प्रधानता। उसके बाद इन्होंने कहा कि धर्म की सर्वोच्चता, ठीक है, यानी कि धर्म क्या होना चाहिए, सभी के ऊपर होना चाहिए, धर्म की सर्वोच्चता। और जब धर्म की सर्वोच्चता कहते हैं तो ये कहते हैं समाज में क्या होना चाहिए, जब ये कहते हैं तो क्या कहते हैं, समाज की स्वायत्तता होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए, समाज की स्वायत्तता होनी चाहिए। ये चीज इनके मानवतावाद के, एकात्म मानवतावाद के सिद्धांत थे, प्रमुख सिद्धांत थे। ये विरोध कर पूंजीवादी व्यक्तिवाद का, पूंजीवादी व्यक्तिवाद का, उसके बाद मार्क्सवादी समाजवाद का, ये दोनों विचारधारा का विरोध करते थे। क्यों? क्योंकि इन्होंने कहा था, दीनदयाल उपाध्याय ने कहा था कि जो पूंजीवादी व्यक्तिवाद है और मार्क्सवादी समाजवाद है वो आपकी भौतिक आवश्यकताओं को पूरी करता है। कौन सी? भौतिक आवश्यकताओं को पूरी करता है, ना कि आपकी आध्यात्मिक आवश्यकताओं को पूरी करता है। अब आई होप आप समझ पा रहे होंगे कि मैं कहना क्या चाह रहा हूं कि भौतिक आवश्यकताओं को पूरी करता है, ना कि आध्यात्मिक आवश्यकताओं को, जिसके लिए हमें आध्यात्मिक आवश्यकताओं को लिए एकात्म मानववाद एक्सेप्ट करना पड़ेगा। इन्होंने ये चीज करी और जब इन्होंने इस चीज की परिकल्पना करी तो इन्होंने कहा कि संघर्ष विहीन, जाति विहीन, कि समाज में कोई संघर्ष नहीं, कोई जाति नहीं, उसकी इन्होंने परिकल्पना करी। ऐसा इन्होंने हमारा भारतीय समाज सोचा कि भारतीय समाज में कोई जात पात नहीं, कोई संघर्ष नहीं है, ये होता है ऐसा, आज तक तो नहीं है, आज भी ये चीज़ चली आ रही है। भले हमने कॉन्स्टिट्यूशन राइट दे रखे हो, भले हमारे यहाँ कानून व्यवस्था अच्छी हो, वो सारी चीज़, लेकिन आप दूर दराज इलाके में जाओ तो वहाँ आज भी देखने को मिलता है, कई सारी मूवियों में मुद्दा भी उठाया जाता है, ठीक है। ये दीनदयाल उपाध्याय का एकात्म मानव से पहले अब हम आपको एक चीज़ बता देते हैं कि आपातकाल होता क्या है, फिर हम इसका देखेंगे कि भारत में क्यों लगाया गया था, किस कारण से लगा था। देखो, भारतीय संविधान में एक प्रावधान दे रखा है, भारतीय संविधान में एक प्रावधान दे रखा है कि आपातकाल एक ऐसी स्थिति को कहते हैं जब कोई किसी कंडीशन, नॉर्मल कंडीशन ना हो, तो उसको जब हम आपातकाल कहेंगे तो उस कंडीशन में, तो भारतीय संविधान में प्रावधान दे रखा है अनुच्छेद 352, 356 एंड 360, ये तीन तरीके का आपातकाल बता रखा है और इसको बोला जाता है राष्ट्रीय आपातकाल, नेशनल इमरजेंसी।
राष्ट्रीय आपातकाल, इसको राष्ट्रपति शासन और इसको बोला जाता है वित्तीय आपातकाल, फाइनेंशियल इमरजेंसी। वैसे फिलहाल अभी तक तो ये लगा नहीं है, ठीक है। अब ये जो राष्ट्रपति आपातकाल है ये संविधान में बता रखा है इन्होंने कितने तरीके से लगेगा। पहला जो इन्होंने बता रखा है युद्ध, कि जब भारत का किसी देश के साथ युद्ध हो तब, या किसी के द्वारा बाह्य आक्रमण कर दिया जाए तब। लेकिन, लेकिन जो थर्ड पॉइंट था वो अभी जो है वो है सशस्त्र विद्रोह, यानी आर्म्स रिवेलियन। लेकिन नोट जो पहले था वो था अंदरूनी गड़बड़ी। तो ये तो एक आपातकाल का प्रावधान हो गया कि हाँ भैया इस चीज़ का प्रयोग करा था इंदिरा गांधी ने 1975 में और लगा दिया भारत पर राष्ट्रीय आपातकाल। लेकिन ये आपातकाल लगाया क्यों था, इसके जो कारण थे वो अब हम देख रहे हैं। बने रहिए, लाइक सब्सक्राइब ठोकते रहिए, आगे हम बहुत सारी चीज़ें आपको काल के कारण। सबसे पहले हम जो देखते हैं वो देख लेते हैं आर्थिक कारण। आपातकाल के कारण में हम देखते हैं आर्थिक कारण कि भैया ये आर्थिक रीजन क्या था, क्या रीजन था कि इंदिरा गांधी को आपातकाल लगाने पड़ा था। ठीक है, समझो आपको पता है कि 1971 में भारत और पाक का युद्ध हुआ था। भारत और पाक का युद्ध होने के नाते हुआ क्या था कि भारत पर शरणार्थी बोझ बढ़ गया था, जिसकी वजह से भारत की आर्थिक स्थिति खराब होगी। आर्थिक स्थिति क्यों खराब हो गई थी? क्योंकि यहाँ पे देखो हुआ क्या कि महंगाई दर बढ़ रही थी, ठीक है। उसके बाद खाद्यान्न संकट उत्पन्न हो रहा था, खाद्यान्न संकट उत्पन्न हो रहा था, और जब खाद्यान्न संकट होगा उत्पन्न तो क्या होगा, भुखमरी जैसी हालत स्थिति हो जाएगी। और इस 1971 के चुनाव में इंदिरा गांधी ने नारा दिया था गरीबी हटाओ, लेकिन वो नारा कोई काम नहीं कर पाया था, किसी भी काम नहीं आया था। और मैंने आपको बताया था कि लास्ट चैप्टर की वीडियो में कि इंदिरा गांधी थी कौन, कितनी पावरफुल लेडी थी, उनको आयरन लेडी भी कहा जाता था, ठीक है। बढ़ रही थी, ये चीज़ें थी जिसकी वजह से भारत में आर्थिक स्थिति, आर्थिक संकट, मानसून असफल हो गया था, फसल नहीं हुई थी, लोगों में अफरा तफरी मच रही थी, बिहार जैसे इलाकों में भुखमरी जैसी हालत हो गई थी, जिसकी वजह से कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी। दूसरा सबसे बड़ा जो रीज़न था वो क्या थी, हड़तालें होनी स्टार्ट हो गई थी। क्या होनी स्टार्ट हो गई थी, हड़तालें। हड़तालें कैसी हो रही थी, देखो हड़तालें यहाँ सरकारी कर्मचारियों ने हड़ताल कर दी थी। जब आर्थिक संकट हुआ तो इस हड़तालों में सरकारी कर्मचारियों की वेतन रोक दी गई।
सरकारी कर्मचारियों की जब वेतन रोक दी गई तो यहाँ पे 1974 में 1974 में रेल हड़ताल का आयोजन किया गया। भारत के इतिहास में पहली बार हुआ था कि अभी तक कभी भी रेल हड़ताल का आयोजन नहीं हुआ था इतने बड़े व्यापक स्तर पर, लेकिन पहली बार 1974 में रेल हड़ताल होती है और इसका नेतृत्व करते हैं जॉर्ज फर्नांडिस के द्वारा। और इंदिरा गांधी ने इस हड़ताल को, इस रेल हड़ताल को अवैध घोषित कर दिया और सबको ऑर्डर दिया कि भैया आ जाओ अपनी अपनी ड्यूटी पे, नहीं तो हम सबको हटा देंगे और जो बेरोजगार हैं उनको नई नौकरी देना शुरू कर देंगे, जिसकी वजह से लोग और ज़्यादा आक्रोश हो गए। ये चीज़ें। उसके बाद आपातकाल में सबसे बड़ा रीजन जो होता है यहाँ पे देखो, आपको पता है कि 1974 में ही आंदोलन होने स्टार्ट हो गए थे। क्या होने स्टार्ट हो गए थे? आंदोलन। ये आंदोलन कौन से थे? ये छात्र आंदोलन थे। क्यों? क्योंकि महंगाई दर बढ़ रही थी और जब महंगाई दर बढ़ रही तो छात्रों ने आंदोलन स्टार्ट करना स्टार्ट कर दिया था। छात्रों ने जब आंदोलन करने स्टार्ट करे तो ये आंदोलन बोले गए बिहार और गुजरात के आंदोलन। कौन से? बिहार एवं गुजरात के आंदोलन। और बिहार से आपको पता है जेपी बाबू, जयप्रकाश नारायण इसका नेतृत्व कर रहे थे, और गुजरात से मोरारजी देसाई। कौन? गुजरात से मोरारजी देसाई। और यहाँ पे गुजरात में अब तक 1974 में राष्ट्रपति शासन लागू हो चुका था। थी कांग्रेस की सरकार, राष्ट्रपति शासन लागू हो चुका था। और जब ये शासन लागू हुआ तो वहाँ की स्थिति और ज़्यादा खराब होने लग गई थी। ठीक है, ये आंदोलन हुए, इन आंदोलन की वजह से, ठीक है, न्यायपालिका के अंदर संघर्ष होना स्टार्ट हो गया था। न्यायपालिका से संघर्ष हो गया था कि इंदिरा गांधी क्या कर रही थी, इंदिरा गांधी जब नेता थी, इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री थी, तो वो मौलिक अधिकारों में कटौती करना चाह रही थी, लेकिन और राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को ऊपर लाना चाह रही थी मौलिक अधिकारों से। हुआ क्या कि न्यायपालिका, भारत की न्यायपालिका ने इसे अवैध घोषित कर दिया और ऐसा करने से मना कर दिया। दूसरा, संपत्ति के अधिकार सबसे बड़ा विकास में रोड़ा था। संपत्ति के अधिकार को क्या कर रही थी, मौलिक अधिकार हटा के क्या कर रही थी, संवैधानिक अधिकार बना रही थी, जिसको भी सबसे ज्यादा दिक्कत हुई। बाद में बना, कोई दिक्कत नहीं, ठीक, इसकी वजह से। और सबसे बड़ी बात क्या था कि इन्होंने जो सीजीआई की नियुक्ति थी वो प्रथम तीन जजों को छोड़कर, तीन न्यायाधीशों को छोड़कर ए एन रे को सीजीआई अपॉइंट कर दिया। ये सबसे बड़ा संघर्ष हुआ भारत की न्यायपालिका में, सबसे ज्यादा टक्कर इस पर हुई थी, ये चीजें हुई। और ये जो आंदोलन थे, ये आंदोलन बहुत ज्यादा भड़क चुके थे, रामलीला मैदान तक आ चुके थे दिल्ली की, और दिल्ली की रामलीला मैदान तक आए और ये मैदानों में जब मोरारजी देसाई, ठीक है, जयप्रकाश नारायण और ये जो रामलीला मैदान था वो आंदोलन से पूरा खचाखच, आंदोलनकारियों से पूरा खचाखच भर चुका था, जिसकी वजह से दिल्ली के अंदर लोग आए जा रहे थे, आए जा रहे थे और दिल्ली के अंदर भार बढ़ता जा रहा था। और जिसकी वजह से हुआ क्या कि एक और घी में आग डालने का काम करा। इस फैसले ने इलाहाबाद इलाहाबाद उच्च न्यायालय के न्यायाधीश ने जो फैसला दिया था, और वो फैसला दिया था किसने? जगमोहन लाल सिन्हा ने। किसके? राजनारायण की पिटीशन पर। राजनारायण राजनारायण वो व्यक्ति थे जिन्होंने इंदिरा गांधी के खिलाफ चुनाव लड़ा था, लेकिन ये फैसला था क्या, दिया क्या था, ये आपको बता रहा हूं, बने रहिए आप अपने पोल वाले आकाश भैया के साथ, ठीक है। फैसला दिया गया था इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने राजनारायण के खिलाफ कि राजनारायण का कहना था कि जो इंदिरा गांधी ने जब लोकसभा चुनाव लड़ा था 1971 का, उन्होंने उसमें सरकारी मशीनरी का सरकारी मशीनरी का इस्तेमाल करा, और जब इन्होंने सरकारी मशीनरी का इस्तेमाल करा तो हुआ क्या कि किसी भी चुनाव में आप सरकारी मशीनरी, सरकारी लोग, सरकारी ऑफिसर, किसी भी तरीके के गवर्नमेंट का चीजें आप अपने लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते, क्योंकि चुनाव आप लड़ रहे हो, गवर्नमेंट नहीं लड़ रही। तो उन्होंने कहा, और इन्होंने क्या करा कि इन्होंने इंदिरा गांधी को अवैध, इंदिरा गांधी का जो संसदीय था उसको कर दिया अमान्य, कि अब इंदिरा गांधी सांसद नहीं रहेंगी, लेकिन छह महीने तक प्रधानमंत्री बनी रहेंगी। तो इस क्या हुआ कि इस फैसले के लिए वो गई सुप्रीम कोर्ट, और इंदिरा गांधी ने इंदिरा गांधी के इस फैसले को, इंदिरा गांधी के खिलाफ इस फैसले पर सुप्रीम कोर्ट ने लगा दी भैया क्या, आंशिक रोक। क्या लगा दी? आंशिक रोक। एक मिनट मैं इसको साफ कर देता हूं, फिर आप क्या लगा दी, आंशिक रोक लगा दी। और जब इंदिरा गांधी के आंशिक रोक लगा दी, और इन्होंने कहा सुप्रीम कोर्ट ने कि इंदिरा गांधी बतौर सांसद तो रहेंगी, प्रधानमंत्री रहेंगी, लेकिन संसद की कार्रवाई में भाग नहीं ले सकती, भाग नहीं ले सकती। ये बहुत बड़ा फैसला था बेटा बच्चों, ये मेरे प्यारे बच्चों, ये इतना बड़ा फैसला था कि आप सोच नहीं सकते। किसी प्रधानमंत्री के लिए बहुत बड़ी बात होती है, बहुत बड़ी मायने में बात होती है इस फैसले के खिलाफ। और यहाँ पे इस फैसले जब आया तो यहाँ जो संसद मार्च का, जो रामलीला मैदान में जो आंदोलनकारी थे, उन्होंने संसद मार्च का आह्वान किया और संसद की तरफ करना स्टार्ट कर दिया। और इसकी वजह से हुआ क्या कि इंदिरा गांधी ने ये जो फैसला आया था, ये 24 जून की बात है, और इन्होंने 25 जून 1975 को, 25 जून 1975 को अनुच्छेद तीन सौ बावन, थ्री फिफ्टी टू को लागू करवाया। लागू क्या करवाया? बाय फोन के द्वारा। आपको पता है जब भी आपातकाल लगता है तो मंत्री परिषद को पता होना चाहिए, लेकिन ये आपातकाल लगने के बाद अगले दिन मंत्रियों को पता चल रहा है कि आपातकाल लगा दिया गया, आपातकाल लागू कर दिया गया। और 25 जून 1975 की मध्यरात्रि को ही, मध्यरात्रि को दिल्ली के जितने भी अखबार थे, अखबारों की कारखाने में, अखबारों के प्रेस में बिजली काट दी गई।
और ये दो दिन तक कटी रही। सोचो कितनी तरीके से यहाँ स्थिति खत्म आई थी। यहाँ लोगों को लग रहा था कि अब लोकतंत्र खत्म, अभी तो और ज्यादा मैं बता रहा हूँ, आप बने रहिए मेरे साथ। हाँ वही हूँ जो बोलता हूँ, जो पढ़ाया वही आया है, उसके अलावा कुछ नहीं आया। टॉप कराया टॉप कराऊंगा, ठीक है। बिजली काट दी गई और जब बिजली काटी तो यहाँ पे सनसनीखेज हो गया। अभी लेकिन ये लगाता कौन है? ये राष्ट्रपति लगाते हैं। और राष्ट्रपति कौन थे उस टाइम पे? उस टाइम पे राष्ट्रपति थे फखरुद्दीन अली अहमद। याद रखना बेटा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नाम है, फखरुद्दीन अली अहमद राष्ट्रपति थे। जो पढ़ाया वही आया, टॉप कराया टॉप कराऊंगा, याद रखना। राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद थे। इन्होंने इस तरीके से ये आंदोलन चले, इस तरीके से यहाँ पे लगा। ये आपातकाल लग चुका था। इस आपातकाल के दौरान हुआ क्या क्या था? सबसे पहले निवारक नज़रबंदी लागू करी गई। निवारक नज़रबंदी मतलब कि अगर किसी भी नेता पर, किसी भी व्यक्ति पर शक होता है कि ये कुछ ऐसा काम कर सकता है जिससे समाज को, लोगों को नुकसान हो जाए, तो उसको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। और लगभग विपक्षी नेताओं को गिरफ्तार किया गया, विपक्षी नेताओं को गिरफ्तार किया गया, लोगों के मौलिक अधिकार कट हो गए। एक ये बेसिक चीज़ है जो आपातकाल में होता है। लोगों के मौलिक अधिकार कट हो गए, खत्म कर दिए। सिर्फ अब आप कहोगे आंदोलन वांदोलन, ये सारे कोई अधिकार लागू ही नहीं होते, सिर्फ आपको जीवन जीने का अधिकार मिलता है। बीस और इक्कीस मिलेगा, उसके अलावा कुछ नहीं मिलेगा आपको। आप नहीं कह सकते कि आप कॉन्स्टिट्यूशन ने आपको अधिकार दे रखा है, अनुच्छेद बत्तीस दे रखा है कि आप सुप्रीम कोर्ट जाओगे कि मोरे मौलिक अधिकारों का हनन होता है, नहीं जा सकते आपको। आप कहोगे कि मुझे राइट टू इक्वालिटी है, समानता नहीं है भैया, खत्म। आपातकाल का मतलब कोई कोई कंडीशन ही नहीं है नॉर्मल। जब नॉर्मल कंडीशन नहीं है तो आप नॉर्मल मांगे कैसे कर सकते हो? नहीं। घूमने वूमने का विचार नहीं, बिल्कुल नहीं, नहीं कर सकते। और ये जो आपातकाल चला ये लगभग अट्ठारह महीने चला, एटीन मंथ। सोचो डेढ़ साल, डेढ़ साल इस अठारह महीने में जब वो लोग रह रहे होंगे उन पे क्या बीती होगी, किस स्थिति में गुजर रहे होंगे, थोड़ा अज्यूम करो। हम तो फिर भी आज बहुत अच्छे हैं। जब इंदिरा गांधी ने आपातकाल लगाया था तो इसको बताया, देखो इसको क्या बताया था, मैं इस बॉक्स के अंदर लिख रहा हूँ, अंदरूनी गड़बड़ी। क्या बताया? अंदरूनी गड़बड़ी, इंटरनल डिस्टर्बेंस। बहुत तेज थी, बहुत तेज महिला थी, ऐसे वैसे नहीं। पाकिस्तान का प्लेन, पाकिस्तान वालों ने प्लेन हाईजैक कर लिया था, इनने बोला हम कुछ नहीं देंगे, हम अपना प्लेन भी लाएंगे और तुम्हें भी मारेंगे। ये चीज़ इतनी लेवी थी। इंदिरा गांधी वाकई में एक प्रधानमंत्री थी, सॉलिड, एक सॉलिड प्रधानमंत्री थी, आज तक नहीं मिली। अटल बिहारी वाजपेयी, इंदिरा गांधी, नेहरू जी, ये प्रधानमंत्री थे, मोदी जी इवन ये प्रधानमंत्री हैं और थे। ऐसे प्रधानमंत्री ना भारत को कभी मिले हैं और ना कभी मिलेंगे ही नहीं। इनकी अपनी खासियत थी कि कोई आपातकाल लगा रहा है, कोई विदेश में भारत का नाम रोशन कर रहा है। अटल बिहारी वाजपेयी जो विपक्ष को भी ऐसा मानते थे कि ये पक्ष में नेता है, थे। बाकी मैं सैल्यूट करता हूं इन नेताओं को, लेकिन इन्होंने करा क्या? भारत, अगर ये रियलिटी है, अगर ये मैटर अच्छे से सॉल्व होता शायद हम और ज्यादा तेजी से विकास कर रहे होते आज। अगर आपातकाल नहीं लगा होता, भारत के लोकतंत्र पे इतना काला धब्बा नहीं लगा होता, तो हम वाकई में आज विकास कर रहे होते और तेजी से विकास कर रहे होते, अच्छे से हो रहे होते। ठीक है, चलो छोड़ो, अब यहाँ देखते हैं कि होता क्या। आपातकाल लागू करा, इस आपातकाल पे इन्होंने क्या करा, इन्होंने प्रेस पर सेंसरशिप लागू कर दी, सेंसरशिप लागू कर दी। अब ये सेंसरशिप होता क्या है, एक तरीके से एक सरकार के पास अधिकार होता है प्रेस के कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन, प्रेस के ऊपर कुछ बंदिश लगाना सेंसरशिप कहलाता है। सेंसरशिप लागू कर दी, यानी कि आप सरकार के खिलाफ कुछ नहीं छाप सकते, सरकार के खिलाफ आप कुछ नहीं छाप सकते। जब आप सरकार के खिलाफ कुछ नहीं छाप सकते तो अखबारों ने क्या करा है, खाली जगह छोड़नी स्टार्ट कर दी। फिर से ऑर्डर निकालते हैं, फिर ऑर्डर निकालते हैं कि आप खाली जगह नहीं छोड़ सकते। क्या मजाक चल रहा था, क्या मजाक चल रहे थे? फिर एक खाली निकाल देते हैं, खाली स्थान निकाल देते हैं, खाली छोड़ना स्टार्ट करते हैं, खाली छोड़ना, जिसकी वजह से कई सारे अखबारों ने इसका विरोध करा, जैसे कि इंडियन एक्सप्रेस हो गया, इंडियन एक्सप्रेस हो गया, द स्टेट्समैन हो गया। इन्होंने अपना प्रकाशित करना ही बंद कर दिया, अखबार को छापना ही बंद कर दिया कि भैया हम छापेंगे ही नहीं। मैगजीन जो थी मेन स्ट्रीम, मैगजीन जो थी मेन स्ट्रीम, सेमिनार ने भी अपना प्रकाशित बंद कर दिया। संगठनों पर प्रतिबंध लगाना स्टार्ट कर दिया गया था, आरएसएस, जमात इस्लाम। भैया भाई ये सारी पावर खत्म हो गई थी भाई, स्टेट गवर्नमेंट का ही नहीं थी, सब कुछ सेंट्रल का चल रहा था। सेंट्रल में भी कोई ज्यादा नहीं बोल सकता था इंदिरा गांधी के खिलाफ। लेडी थी, पावर लेडी, पावरफुल लेडी थी, आयरन लेडी बोला जाता है फैसलों की वजह से। युद्ध थोड़ी लड़ने जाती थी कि भैया लो चलो युद्ध लड़ने चले गए, नहीं। डिसीजन, अगर आप डिसीजन लेते हो तो आप डिसीजन, उस डिसीजन को लेना बहुत बड़ी बात होती है। रतन टाटा कहते हैं कि वो डिसीजन लेने पे विश्वास नहीं करते, डिसीजन लेके उसको सक्सेसफुल, सक्सेसफुल बनाने पर विश्वास करते हैं। ये बहुत बड़ी बात है मेरे प्यारे बच्चों। अगर आप डिसीजन ले लो कि आपको पढ़ना है, ये जो आपके एग्जाम का टाइम बचा है इसके दौरान मुझे पढ़ना है, और आप इसी डिसीजन को फॉलो करो ना, तो आपको टॉप कराने से कोई नहीं रोक सकता। चाहे आप कहीं भी रैंक करते हो, अगर आपने डिसीजन ले लिया कि मुझे टॉप करना है और मैं करूँगा, कुछ भी हो जाए, तो आपको टॉप कराने से कोई नहीं रोक सकता। ये चीज़ यहाँ पे थी, ठीक। अवार्ड्स लौटाने बंद कर दिए थे, अवार्ड्स रिटर्न की सेरेमनी चलनी स्टार्ट हो जाती है। पता नहीं क्या है, कोई भी सरकार कुछ ऐसा फैसला लेती है तो जिनको अवार्ड दिया वो वापस करने लगते हैं। तुम्हें एक तो इतनी मुश्किल से देते हैं, तुम्हें खर्चा आता है और तुम्हें कुछ नहीं पता चलता। जैसे कि हिंदी की बहुत बड़ी लेखक थी फणीश्वर नाथ रेणु, कन्नड़ लेखक, उन्होंने अपने पद्म विभूषण, पद्म जैसे सम्मान, भारतीय भारत रत्न जैसे सम्मानों को वापस देना स्टार्ट कर दिया था, ठीक है। इसके विरोध में, किसके? आपातकाल के विरोध में हलवा चल रहा था, कुछ भी भारत के अंदर तो रीत चली आई है, सम्मान करता हूँ मैं सबका। अवार्ड रिटर्न करना स्टार्ट कर देते, फणीश्वर नाथ रेणु हो गए, कन्नड़ लेखक हो गए, इन्होंने, ठीक। अब हुआ क्या क्या था, ये चीज़ें तो चल रही थी नॉर्मली। हुआ क्या कि इंदिरा गांधी ने बयालीसवां संविधान संशोधन, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं एक बार इसको रफ कर देता हूँ, टेंशन मत लो, बहुत मज़ा आने वाला है। वो किश्ती क्या, वो किश्ती क्या जो लहरों में ना चले, और ऐसी जिंदगी क्या जिसमें संघर्ष ना हो। वो किश्ती क्या जो लहरों में ना चले, ऐसी जिंदगी क्या जो संघर्ष ना हो। ये जीवन में स्ट्रगल है तो आपका जीवन है, अगर स्ट्रगल नहीं है तो जीवन नहीं है बेटा। इसलिए मैं कहता हूँ कि स्ट्रगल से लड़ना सीखो, डरना नहीं, लड़ना है डरना नहीं, और पेपर को फोड़ना है, तोड़ना नहीं है, फोड़ना है, ठीक है। बयालीसवां संविधान संशोधन करा 1976 में इंदिरा गांधी ने, और इसके दौरान सबसे पहला जो उन्होंने काम किया था वो काम क्या किया था कि जो विधायिका थी, जो विधायिका का जो कार्यकाल होता था वो पाँच वर्ष होता था, उसको बढ़ा के छः वर्ष कर दिया। कितनी बड़ी बात है, इलेक्शन जो होने थे उसको बढ़ा दिया टाइम, ठीक है। आप किसी भी तरीके से कोई चैलेंज नहीं कर सकते सुप्रीम कोर्ट में। मौलिक अधिकार को कम करके डीपीएसपी को पावर हाई करी गई, ठीक है। प्रस्तावना मैं तीन साल की मांग नहीं कर सकते थे, ये चीज़ें जीती। संसद के अंदर कोरम व्यवस्था की खत्म कर दी थी, कोरम व्यवस्था खत्म कर दिया कि न्यूनतम सदस्यों की उपस्थिति जरूरी है तब संसद चलेगा, नहीं कोई जरूरत ही नहीं है, एक है तो भी संसद चलेगा, पैसे की बर्बादी, ये चीज़ यहाँ पे चल रही थी, ये हुआ। और भी इसके अलावा नसबंदी करी गई लोगों की, जनसंख्या नियंत्रण कानून, परिवार नियोजन कानून लागू करे गए, परिवार नियोजन फैमिली प्लानिंग गाइडलाइन लागू करी गई, लोगों की पकड़ पकड़ के जबरदस्ती, पकड़म पकड़ी जैसे खेलते हैं ना भाई, बचपन में पकड़म पकड़ी खेल रहे थे, बचपन पकड़म पकड़ी, वैसे यहाँ पे पकड़म पकड़ी पकड़ के चल रहे, लेट जा, नसबंदी कर देते हैं, चाहे औरत हो चाहे महिला हो चाहे बच्चे हो, देख ही नहीं रहते भाई, चलने दो। संजय गांधी इंदिरा गांधी के बेटे माने जाते हैं, कोई भी पोस्ट पे नहीं थे, किसी भी पद पे नहीं थे उस टाइम पे, और जब किसी पद पे नहीं थे तो इन्होंने इस्तेमाल करा। दिल्ली के अंदर झुग्गी झोपड़ियों को खाली कराया गया इनके द्वारा, झुग्गी झोपड़ियों को खाली करा दिया गया, कोई पद पे नहीं थे, माँ प्रधानमंत्री थी ना, ये चीज यहाँ पे चल रही थी, ठीक है, करा था इंदिरा गांधी ने और इनको सबक भी मिला था। संजय गांधी और इंदिरा गांधी दोनों हारे थे चुनाव में, रायबरेली, अमेठी, इवन उत्तर प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान से कहीं सीट नहीं मिली थी आपातकाल के बाद, मिलती भी थी तो मध्य प्रदेश, राजस्थान से एक एक सीट मिल रही थी। वो आगे मैं बता रहा हूं, बने रहो मेरे साथ, बस बने रहो, मैं आपको एक एक चीज बताऊंगा आज, बहुत अच्छे से बताऊंगा, बस वीडियो तक एंड तक बने रहे। ये आपके ट्वेल्थ में नहीं, आगे भी काम आएगा, ठीक है। ये चीजें आप देख रहे हो, मैं पिछले टाइम, पिछले कितने मिनट से आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, समझना। आपातकाल चल रहा था, निवारक नजरबंदी लागू कर दी गई, सेंसरशिप लागू कर दी गई प्रेस पे, ये सारी घटनाएं हो रही थी, घट रही थी, घटने। अब जब आपातकाल खत्म होने का टाइम आया तो आता है कि हमने क्या यहाँ से सबक लिया, क्या सीखे हम लोग इस आपातकाल से, सीखे क्या हमने। सबसे पहली चीज ही कि जो भारत का लोकतंत्र है वो मजबूत है। Indian democracy is a strong democracy in the world. क्यों? क्योंकि इतना भारी संकट था, इतना भारी संकट था, तब भी लोकतंत्र मजबूत रहा, हारा नहीं। और इस लोकतंत्र जब नहीं हारा तो 1977 में फिर से चुनाव हुए और चुनाव में लोगों ने बढ़ चढ़कर भाग लिया। ठीक, उसके बाद फोर्टी फोर्थ संविधान संशोधन करा गया और इस फोर्टी फोर्थ संविधान संशोधन में जो शब्द था ना जिसने लगाया था, अंदरूनी गड़बड़ी, अंदरूनी गड़बड़ी, इंटरनल डिस्टरबेंस, अंदरूनी गड़बड़ी, इस अंदरूनी गड़बड़ी को हटाकर यहां करा गया सशस्त्र विद्रोह, आर्म्स रिवेलियन, और एक तरीका ही बदल दिया पूरा। लगाएगा कौन? राष्ट्रपति।
लेकिन कैसे? जब मंत्री परिषद लिखित देगा, जब मंत्री परिषद मिनिस्ट्री ऑफ काउंसिल रिटर्न देंगे और उस रिटर्न में जब कुछ कारण से राष्ट्रपति खुश होगा, उसका राष्ट्रपति संतुष्ट होगा, तब वो इमरजेंसी लागू करेगा और थर्टी डेज के अंदर अंदर पार्लियामेंट से पास होना चाहिए, तब इमरजेंसी आगे बढ़ेगी। ये बहुत कठोर तरीके कर दिए गए, ठीक है, ये चीज़ें यहाँ पे कर दी गई। फोर्टी फोर्थ संविधान संशोधन करा गया था। विधायिका का जो छः वर्ष कार्यकाल था उसको फिर से पाँच वर्ष करा गया। मौलिक अधिकारों वही और डीपीएसपी को वहीं पे लाया गया। ये बहुत ज़्यादा परिवर्तन है। हमें सबक सीख चुके थे कि क्या सबक थे, किस तरीके से हम करेंगे, क्या नहीं रहेंगे। करीब 18 महीने आपातकाल रहा और इस आपातकाल में 18 महीने की जो जल्लत, जो ज़िंदगी जो लोगों ने झेली थी ना, वो अब यहाँ बदला लेने की बात आ रही थी। I hope आप समझ पा रहे होंगे कि यहाँ तक का। और 1977 में 1976 के एंड तक आते आते आपातकाल ख़त्म कर दिया गया। आपातकाल को वापस ले लिया गया 18 महीने बाद। और फिर 18 महीने बाद जब आपातकाल को वापस लिया तो आपातकाल के बाद की राजनीति। 18 महीने के आपातकाल के बाद नेताओं को रिहा करा गया। लिखते जाना साथ में, नेताओं को रिहा करा गया। क्या करा गया? नेता। अब जब नेता रिहा हुए तो इनके पास चुनाव होने थे। जैन 1977 में चुनाव होने थे। टाइम नहीं था। सभी लोग जितने भी विपक्षी नेता थे एक साथ आ गए। कईयों ने कांग्रेस छोड़ दी, जो कांग्रेस के नेता थे उन्होंने छोड़ दिया, अपना नया दल बना लिया और विपक्षी दल आके एक नई पार्टी बनाई, जनता पार्टी। इस जनता पार्टी को जो लीड कर रहे थे वो जयप्रकाश नारायण लीड कर रहे थे। जनता पार्टी बनाई। सत्तर में चुनाव हुए और ये जो विपक्षी दल जितने भी थे, विपक्षी नेता जितने भी थे, उन्होंने वो लगते हैं ना जलने के बाद कटने के बाद नमक लगाना, वो कुरेदे, लोगों के जख्म कुरेदे। और जब लोगों के जख्म कुरेदे, कहीं भी जाते इंदिरा गांधी की विरोध करते, इंदिरा गांधी का विद्रोह करते, इंदिरा गांधी की बुराई करते और वोट अपने लिए डलवाते। और 77 में पहली बार केंद्र सरकार में गैर कांग्रेसी सरकार बनी, जनता पार्टी की सरकार बनती है और लगभग तीन सौ 330 सीटें जनता पार्टी को मिलती हैं। जनता पार्टी उसकी सहयोगी दल, सॉरी जनता पार्टी प्लस सहयोगी दलों को मिलती है। अकेले 254, दो सौ चौवन सीटें जनता पार्टी को मिली थी। सबसे ज़्यादा अभी तक का वोट था, सबसे ज़्यादा अभी तक की सीटें मिली थी। इतनी सीटें तो कहीं नहीं मिली थी। कांग्रेस बुरी तरीके से हारी थी, कांग्रेस बड़ी बेकार तरीके से हारी थी, ठीक है। एमपी, राजस्थान, वहाँ पे उसको एक सीटें मिली थी। पंजाब, उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश कांग्रेस का गढ़ माना जाता था। पंजाब, उत्तर प्रदेश में तो जीरो भैया, खाता नहीं खुलता। Even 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 Indira Gandhi, Sanjay Gandhi Bareilly और अमेठी से हार जाते हैं। इतनी बुरी हालत थी, लोग कांग्रेस को पसंद नहीं कर रहे थे जैसे अभी है। अभी कांग्रेस को कौन सी पसंद कर रहे हैं? कोई नहीं कर रहा। हुआ सतहत्तर में जनता पार्टी की सरकार बनी, कार्य किए, शाह आयोग का गठन करा। शाह आयोग आपातकाल की जांच के लिए आयोग था। इंदिरा गांधी को बुलाया गया, इंदिरा गांधी ने बोला कुछ नहीं। तो शाह आयोग ने अपनी रिपोर्ट दी, जेसी शाह जो इसके अध्यक्ष थे, कि ये सिर्फ अपने आप को बचाने के लिए कहा था और इस आपातकाल की उस टाइम पे कोई ज़रूरत नहीं थी। इस चीज़ को यहाँ पे ये चीज़ हो गया, ठीक। जनता पार्टी ने एक चीज़ की और गठन करी थी जिसका नाम था मंडल आयोग। बीपी मंडल की अध्यक्षता में बना था और ये ओबीसी की आरक्षण के लिए। और फोर्टी फोर्थ संविधान संशोधन मैं आपको थोड़ी देर पहले बता चुका हूँ क्या करा था इसके अंदर, ये चीज़ें यहाँ पे थी। आप लोग समझ पा रहे होंगे, अगर समझ रहे हो तो शेयर कर दो, दोस्तों को भेज दो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पेपर पास में आ रहे हैं इसलिए मैं आपको बताता हूँ। नहीं।